नमस्कार दोस्तों, आज से हम लोग पढ़ेंगे laser beam welding के बारे में। तो जैसा कि हम लोग लेज़र के बारे में जानते हैं, इसका फुल फॉर्म होता है light amplification stimulated emission radiation, ठीक है। और बीम क्या, जो भी मतलब एक धार टाइप की जो चीज़ बनेगी, जो पड़ेगी वर्क पीस पे हमारे, जो टारगेट पे जो पड़ेगी, जहाँ पे जहाँ पे मेल्टिंग टेक प्लेस करेगी, तो जो बीम पड़ेगी उसके ऊपर से, जो एक मतलब एक धार टाइप की पड़ेगी, उसी को हम लोग बीम कहते हैं, ठीक है। और वेल्डिंग जो पूरा प्रोसेस कर रहे हैं इसमें हम लोग, ये इसी को कहेंगे laser beam welding, ठीक है। तो laser beam welding में बेसिकली होता क्या है कि जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये एक लेज़र का मैंने मतलब वो डायग्राम बना रखा है, मतलब ये लेज़र यहाँ से निकल रही है, ये एक डायग्राम बना रखा है यहाँ पे समझाने के लिए, ठीक है। और ये हमारा टारगेट है। तो ये जो ऑरेंज कलर से निकल रही है ये लेज़र है, मैंने ऐसा दिखाने की कोशिश की है। और ये लेंस से यहाँ पे टकरा रही है, लेंस से टकराने के बाद होगा क्या कि जितनी भी ये रेज होगी यहाँ पे एक पॉइंट पे, एक पॉइंट पे यहाँ पर करेगा क्या, इन सारी चीज़ों को ये कन्वर्ज कर देगा, ठीक है। पड़ेगी, जिसके मदद से खूब ज़्यादा यहाँ पे हीट जनरेट होगी, जनरेट होगी और ये चीज़ जहाँ जो यहाँ की रहेगी ये पिघल जाएगी। इसके मदद से हम लोग यहाँ पे फ्यूज़न क्रिएट करके बाकी दो मेटल्स को अलग-अलग वेल्डिंग कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। और ये हमारी लेज़र बीम है। अब आते हैं इसके अंदर हम लोग, ठीक है, समझते हैं क्या-क्या चीज़ें होती हैं। तो ये हमारा यहाँ पे मिरर होता है, ठीक है, मिरर जो ऐसे बना रहता है, ऐसे कुछ इस तरह से। तो होता क्या है कि ये जो लाइट ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो लाइट रहेगी उसको यहाँ पर भेज सके, ठीक है। वापस अगर इधर कुछ आ रही है, अगर रोशनी आ रही है तो वो रिफ्लेक्ट करके वापस से उधर ही की तरफ भेज दे, मतलब जो टारगेट है हमारा उधर ही भेज दे। अब आते हैं हम लोग लेज़र क्रिस्टल पे। तो ये जो हमारा बना रहता है ये एक लेज़र क्रिस्टल का बना रहता है, ठीक है। अब आते हैं इसके ऊपर कुछ ट्यूब्स, कुछ मतलब लपेटी गई रहती हैं, पाइप टाइप की चीज़ें रहती हैं, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, फ्लैशिंग ट्यूब होती हैं। और ये हमारी बेसिकली जेनन से बनी रहती हैं, जेनन की बनी हुई रहती हैं, ठीक है। और ये जो ट्यूब्स रहती हैं ये कनेक्टेड रहती हैं हमारी कैपेसिटर से, ठीक है। कैपेसिटर का क्या काम होता है, एनर्जी स्टोर करने का। जैसा कि हम लोग पहले से ही पढ़ते आ रहे हैं, कैपेसिटर हमारा एनर्जी स्टोर करने का काम करता है, ठीक है। तो यहाँ से मतलब हम लोग ये बैटरी से यहाँ से मतलब वो हम लोग प्रोवाइड कराते हैं एनर्जी को, फिर इसकी मदद से हमारी लेज़र प्रोड्यूस होती है। ये लेज़र जाती है फोकसिंग लेंस पे, फोकसिंग लेंस पे उसके बाद होता क्या है कि ये यहाँ पे एक जगह पे फोकस बना देता है चीज़ों का, मतलब ये रेस का, लेज़र का, और इसकी मदद से यहाँ पे खूब ज़्यादा हीट जनरेट होती है और हम लोग फिर laser beam welding जो होती है इसकी प्रोसेस को हम लोग करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो लेज़र होती है ये भी बेसिकली तीन तरह की होती है, सॉलिड लेज़र, लिक्विड लेज़र और सेमीकंडक्टर लेज़र, ठीक है। यहाँ का ये बिल्कुल उसी फिनोमिना पर चलती है जैसा कि हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि जैसे सन से होता क्या था कि जो हमारी ये रेडिएशन निकल रही है, यहाँ पर हम लोग एक लेंस रख देते थे और नीचे पेपर रखे रहते थे। तो होता क्या था, जो सन से रोशनी आ रही है ये यहाँ पर, ये यहाँ पर एक पॉइंट पे फोकस हो जाती थी और पेपर में क्या होता था, आग लग जाती थी। तो बिल्कुल उसी फिनोमिना पे यहाँ पर भी जो हमारी लेज़र है, लेज़र को हम लोग एक जगह पे फोकस कर देते हैं और खूब ज़्यादा हीट जनरेट होती है यहाँ पे, और जिसकी मदद से हम लोग laser beam welding को कंटिन्यू करते हैं। और इसमें भी हम लोग क्या करते हैं, दो तरह की चीज़ों का मतलब हम लोग इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर हम लोग कुछ फिलर मटेरियल यूज़ करेंगे तो करेंगे क्या, जो फिलर मटेरियल रहेगा उसे हम लोग यहाँ पे गला लेंगे, ठीक है, और वो इन दो मेटल्स को जोड़ने का काम करेगा। और अगर फिलर मटेरियल का नहीं यूज़ कर रहे हैं तो फिर डायरेक्ट हम लोग इस रेस को इस पर फॉल कराते हैं अपने टारगेट पे, और हमारी laser beam welding इस तरह से हो जाती है। ठीक है, thank you everyone for coming to my channel and watching my video. Please do subscribe my channel. Thank you everyone.